हालो एब्रीवन गुदीवनिंग और वेलकम बैक टू माई न्यू व्लॉग शाम के करीब पॉने पांच बजी कर यह टाइम होगा मुझे एक्जेक्टली नहीं पता है और लंच वगरा करने के बाद ना मैं आप पर जो है लेटने के लिए आ गए थी और अभी भी मेरे रजा से निकलने का मन नहीं कर रहा है बिल्कुल भी लेकिन निकलना पड़ेगा सैटेड़े संडे दो दिन खूब मस्ती कर लिए खूब मनमानी कर लिए फाइनली अब कल से फिर से रूटीन में वापस आना है कल से बच्चों की स्कूल है और कल है दोनों बच्चों का एक्जाम और दोनों के दोनों में से कोई भी पढ़ाई नहीं कर रहा है मुझे यहां तक आवाज आ रही है कि दोनों लैपटॉप देख रहे हैं और बता है यह बच्चे ना ऐसी फायदा उठाते मैं सो जाओंगी ना तो जब तक इनको डांट नहीं पढ़ेगी ना तब तक यह और आज जो है हमको थोड़ा सा मार्केट भी जाना है क्योंकि विदांच के शूष छोटे हो गए है तो इसके नए जूते लेकर आने स्कूल के लिए तो इन बच्चों के साथ ऐसे ही होता है मतलब अभी दो महीना पहले वंचिका ने बोला कि मेरे शूष छोटे हो उसको द मैं बहुत जादा महेंगे जूते और कपड़े इनको कभी नहीं लेकर देती हूँ क्योंकि वही है कि हर 3-4 मेने में इनके कपड़े जूते छोटो जाते हैं फिर दूसरे लेने पटने तो बस यही है तो चलिए बाहर चलते हैं फाइनल इस बिस्तर को छोडते हैं क्योंकि रजाई और कंबल तो ऐसी होती है ना कि जितनी गर्माहट आती रहेगी उतना जोए इसके अंदर बैठने का मन करता है और बच्चों को दिखाती हूँ आप लोगों को कि देखिए क्या कर रहे हैं यह देखो इन दोनों को यह है यह दोनों का एक्जाम है और यह लोग आते निये तो होली में आले नाप हां से राय और खाड़े हो जाओ दोनों और यह क्या खाया यहां पर इसमें क्या खाया स्ट्रॉबेरी चमत से कौन खाता है अच्छा और यह देखो उटो बई उटो चलो बंदी अब यहां पर बैठ जो और आम से और अपना निकालो कल का जो भी तुमारा एक्जाम है यह कटोरी रख के आओ जल्दी से वंची का इसके साथ मत बैठा करें तिरको भी अपने जैसा बना देगा जैसे यह खूद है अच्छा ही तो नहीं है बहुत खराब है खराब है चल खड़ा हो जा फटा फट से खड़ा हो जा इतना आलस नहीं का नहीं थी खाना आलसी चलो वंचीगा का इस ऑस गया कर रहे है कि आराम कर रहे है सो रहे ज़लिए सॉंच पैण। तुरंट वेदा अंच सॉंच बैन चल जल्दी से ठीक है चलो अ । अरे बिटा कोई सा भी बैलो ना जबता आखा यह पैन ले उस टु यह लो तूरंत पहनो चोटी निये बिटा इतनी होती है अच्छी लग रही है प्यारी है ना हाँ मैच भी हो रही है बिल्कुल कपडों से मैचिंग मैचिंग होगी क्या हो गया क्या दीदी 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 से क्यों पूछ रहा है अपने आप से कर जो करना है ओहो दीदी से सब बता करना है ना वंची का टेस्ट बना के देगी ठीक है ना वंची का टेस्ट बना के देदे इसको ठीक है और यह देखो यहाप पर फूट्स खाके इनके छिलके यही रखे हुए हाँ पर जो है ना मैं चाये बनाने के लिए आई थी और मैं ना बरतन ढूंड रही थी चाये का तो पहले मैंने सारी जगे चेक किया लेकिन फिर मेरी नजर एक्दम बासकेट में गई तो वो सबसे नीचे रखा हुआ था अभी क्या होता है ना कि सबसे नीचे रखे हुए बरतन को निकालने में ना और जो बरतन है ना वो बड़ी तेज तेज आवाज करते हैं तो मैंने सोचा क्यों ना मैं पहले इन बरतनों को ही सेट कर दू इनकी जगे पे तो फिर वो जो है एजिली निकल जाएगा तो इस बाह बरतन जो है मैंने अरेंज कर लिये है और उसके साथ ही जो टावल होता है ना इसको मैं बाहर सुखा देती हूं ताकि साथ के साथ ये भी सूख जाए और अब बना लेते हैं चाए तो यहां पर देखिए मैंने चीनी चाए पती सब कुछ आइट कर दिया है और अपी बीच म मैं चाए वाला मसाला ऴौD ऑ क आइट करने लगी थी लेकिन उसको तो ना मैं मतलब बहुत जधा शयद डाल रही थी या जो भी था उसको पी के मेरे मुपे मुपे बीचाले हो गए मतलब मतलब वह शाय है आ जो ता ना वो गरम कर गया तो चाए 만들어 का मसाला भी बहूँ पि और अब बच्चों का एक्जाम धाना तो मैं वंशी का से यहां पर question answer पूछ रही थी चाहे पीते पीते और थोड़ी थोड़ी सी मस्ती भी मैं करें थी तो इसको याद नहीं था तो यहां पर मैं बोल रही थी कि अभी इसको अच्छे से याद करो मैं क्यों बता हूं तेस्ट में थोड़ा थोड़ा सा चीटिंग चलती है न विलाइच पूरा टेस्ट यह पूरा सेंटेज उसी के लिए इसको फ्राक्शन में कनवर्ट काना है नहीं मेरे को नहीं पता खुद कर कोई बहने नी बता दी अपने भाई को कोई चीटिंग तो चाहर थोड़ा एक पर क्यामरा बंद करना इसको मैं थोड़ा से कुछ समझा दो उसके बाद करना अपसरी इसको सब समझे वारे चलो कोई नी तो बहुत प्यार से समझा होंगे अब हम लोग जा रहे हैं विदांश के लिए शूज लेने के लिए खुशी हो रही है कितनी बहुत जाए जब नए जूदे चपल आते नहीं जाए ना तो बहुत ज़्यादा खुशी होती है ना आपको पते माई क्रिकेट खेलता है तो चलिए चलते विदांश के पापा हम नहीं जा रही है क्योंकि हम लोग बहुत ज़्यादा दूर नहीं जाने वाले पांस में हमारी मार्केट है तो वहां जाएंगे और विदांश के लिए फटाफट से शूज लेकर आते तो चलिए चलते चले हाँ वेंचु यह दरवाजा बंद करो बटा नहीं अभी करो पहल तो बहुत यहां पर आगे हैं विदांश के शूज और विदांश हो गया है बहुत जादा हैपी कल नए जूते पैनके जाने वाला है ना कितने दिनों में बोलेगा कि ममन आये वाले लादो नहीं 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 जब छोटे जाएंगे कल तो फिर पता है क्या होगा फिर उसके बाद ही चलो उटो पढ़ाई करो बहुत गूम लिया और यह देखिए प्रेस के कपड़े भी आ गए इनको भी लगाना है अभी सेटिंग से और वंशी का को देख लेतें क्या करी हैं और यह देखिए बस मम्मी के जाने का वेट होत आता है ऐसा क्या चल रहा है इस टीवी में कौन सी मूवी अच्छा इनके टीवी आगी थी मार्केट से और मार्केट से मैं आई तो देखा प्रेस के कपड़े आ गए तो बस सुचा कि इनको अरेंज कर देती हूं पहले और हाँ यह वाला ड्रेस आपको बहुत पसंद आया जो मैंने पैना हुआ है तो यह मैंने लोकल मार्केट से जो लगती है ना ट्यूजडे मार्केट और सैटने मार्केट तो वहां से लिया था यह मुझे 450 का मिला था बहुत बढ़िया है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है बाकी तो वाश करने के बाद पता लगेगा लेकिन हाल तो यह बहुत अच्छा है अचा मुझे कुछ लोगों से कुछ बात करनी है अभी कुछ टाइम से मेरे वीडियो में मेरे वेट को लेके बहुत सारे कॉमेंट्स आ रहे हैं तो कुछ पॉजिटीव होते हैं कुछ नेगटीव होते हैं और जो नेगटीव होते हैं वो इत लेकिन कुछ problems होती है हर औरत के साथ एक age होती है age के साथ इतनी सारी body में changes आते हैं तो ये एक phase होता है जहां पर जो weight है वो gain हो जाता है ये नहीं है कि मैं भी चाहरी हूँ कि मेरा weight gain हो लेकिन ये खुछ से हो रहा है तो मैं अभी कर रही हूँ कोशिश और जो भी चीज़ें ह करके ही manage होंगी तो कृपया ना इस चीज़ को लेके भद्दे कमेंट मत किया कीजिए मतला मुझे ये लगता है कि चलो हमारा weight तो अभी gain हुआ है कुछ time से लेकिन जो लोग वाकई जो ladies मोटी होती है उसका तो यहां ना दुनिया जीना हराम करके रखती होगी ना तो मतलब एक बात और बोलनी है कि कोई औरत नहीं चाती है कि उसका weight बड़े लेकिन कुछ चीज़े होती है जिसके वज़े से weight gain हो जाता है तो body shaming करना इतनी गलत चीज़ है ना लेकिन इन जैसे लोगों को नहीं पता है जो आके जो है वीडियो पे गंदे गंदे से comments करके चले जात तो अगर आप लोग चीज़ों को समझ नहीं सकते ना यह जो ऐसे गंदे comments करके जाते हैं तो प्लीज आप लोग वीडियो मत देखा कीजिए तो 70-80% लेडिज ही होती है जो comment करते है इस तरीके के क्योंकि मैं हमेशा सही बोलती हूँ कि मेरे daily vlogs है जैसे लोग इतना इन जो weight की आड लेकर जो है गंदे से और भदे से comments करते हैं उनके लिए नहीं है जो normally बोलते हैं पर मैंना मश्रूम की सबजी बना रही हूँ और आज मश्रूम की सबजी मैं बिल्कुल सूखी सूखी बनाऊंगी जैसे मश्रूम मसाला कह लीजिए मैंने सिफ प्याज और टमा पानी जो है खुदी छोड़ देती है और बहुत बढ़ी सबजी बनती है इस तरीके से तो बस सबजी बना के जो है मैंने साइट कर दी है और अब मैं बनाऊंगी गर्मा-गर्म रोटियां बच्चों को मैंने बिठा दिया था कि बैट जो वटावर्ट सब डिनर करके सोना ह क्योंकि नेक्स्टे था बच्चों का पेपर अच्छा सबजी ऐसी थी कि पहले ना दोनों बच्चे थोड़ा सा नाक मुसी कोड रहते खाने के लिए लेकिन जब उन्होंने टेस्ट करी ना तो उन्हें बहुत पसंद आई तो अगर आप इस सबजी को पलक के साथ बनाना चाहे तो इसी तरीखे से सेम पलक के साथ भी बना सकते हैं जल्द है आप लोगों के साथ वह वाली रेसिपी भी मैं शेयर करूंगी पलक और मश्रूम भी बहुत ही जादा टेस्टी बनती है तो बस यहाँ पर जो है अभी बच मैं आप से मिलती हूँ अपने अगले वीडियो के साथ तब तक ले बाब बाई टेक केर एंड गुड नाइट